Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello everyone, my name is Mohammad Ahsan. आज की मेरी वीडियो है ASF के रिटन पेपर के बारे में। तो ये जो मैं आपसे क्वेश्चन शेयर करने जा रहा हूँ ये मोस्ट प्रोबेबली है जो अभी रिसेंटली आप पेपर अटैम्प्ट करेंगे उसमें आपको फेस करने पड़े। तो ये क्वेश्चंस मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस भी हैं, बहुत से पेपर्स में भी देखे गए। अभी रिसेंटली जो इस 2022 के अंदर पेपर हो रहे हैं उनके अंदर ये क्वेश्चंस देखे जा रहे हैं। तो इनको तैयार कर लीजिएगा, इंशाल्लाह आपका करंट अफेयर्स काफ़ी हद तक क्लियर हो जाएगा। तो इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जो पाकिस्तान में भी रिसेंटली फ्लड आया था, उसके तकरीबन 15 क्वेश्चंस मैंने शेयर किए थे। तो 15 MCQs क्यूज़ थे, उसमें तकरीबन काफ़ी सारे मैंने लेटेस्ट और न्यू डेटाबेस वो सारे उठाए थे। तो वो वीडियो भी आप यहाँ से परसू कर सकते हैं। बाकी इन क्वेश्चंस को भी देख सकते हैं। इसके अलावा और बहुत सी वीडियोज़ इंशाल्लाह ASF written paper पे मेरी आएंगी। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो अभी चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ, लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले पहला क्वेश्चन देखें, the 2001 global hunger index rank Pakistan dash among one six one sixteen countries. एक सौ सोलह कंट्री में से पाकिस्तान का जो हैंगर इंडेक्स रैंक था वो कौन सा था? अब प्रॉब्लम ये है कि ये जो ग्लोबल हैंगर इंडेक्स है ये है क्या? ये बेसिकली हैंगर से भूख होती है। ये एक इंटरनेशनल इदारा है जो कि किसी भी मुल्क है उसकी भूख को मेजर करता है। अब भूख में क्या होता है, फूड से रेलिवेंट जो इश्यूज आ रहे हैं, उसके बाद बच्चों के जो इशू आ रहे हैं, चाइल्ड वेस्ट, इसके अलावा मतलब जितने भी गुर्बत के जो मामलात होते हैं उनको सारा ये स्टडी करता है ग्लोबल हैंगर इंडेक्स। ये एक फिर नंबर इशू करता है कि इन इन कंट्रीज़ में इतनी भूख है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से ये एक नंबर इशू करता है। तो उस वक्त पाकिस्तान का जो नंबर था 2021 में वो 92 था, जो कि अभी रिसेंटली इम्प्रूव हुआ है। अच्छा, आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। The federal government appointed dash as the new governor of State Bank of Pakistan. तो वो है जमील अहमद। जमील अहमद अभी रिसेंटली गवर्नर है स्टेट बैंक के। Pakistan receive a dash loan instalment from the IMF under the extended fund facility. तो पाकिस्तान ने रिसेंटली एक लोन इंस्टॉलमेंट ली थी पहली आईएमएफ से, तो वो कितने मिलियन की थी? तो वो बनती थी 1.16 बिलियन थी। Punjab, the Punjab government designated dash as a senior minister of the cabinet. Punjab government ने अभी कैबिनेट का एक सीनियर मिनिस्टर नॉमिनेट किया है, उसका नाम है असलम इकबाल। अच्छा, क्वेश्चन नंबर 5 को देखें। The peace cable is a 15,000 kilometre Submarine cable from Pakistan to dash. अब ये पीस केबल बेसिकली है क्या? ये पाकिस्तान में, पाकिस्तान ने अभी रिसेंटली एक नेटवर्क प्रोजेक्ट किया है मुख्तलिफ एशिया के कंट्रीज़ के साथ। तो ये पीस से बनता है Pakistan East Africa connect connect connecting Europe, Pakistan East Africa connecting Europe basically इसका अब्रीवेशन बनता है। तो ये एक मतलब पानी के अंदर अंदर एक केबल बिछ, एक नेटवर्क बिछाया गया है जिसकी मदद से मतलब पूरे जो एशिया है इसको कनेक्ट किया जाए यूरोप के साथ। तो ये बेसिकली बहुत ज़बरदस्त प्रोजेक्ट है। इसमें जो 1500 किलोमीटर की पहली केबल थी वो फ्रांस के साथ कनेक्टेड की गई थी। आप क्वेश्चन नंबर सिक्स देखें, the peace cable extended from Pakistan to dash from additional पैंसठ सौ किलोमीटर डैश। तो अब ये आगे मजीद केबल एक्सटेंड की गई थी फ्रांस के आगे सिंगापुर के साथ ये कनेक्टेड की गई थी पैंसठ सौ kilometre additional. Pakistan German future summit was held in dash. Pakistan German का एक जो फ्यूचर आने वाला एक सबमिट सबमिट होता है बेसिकली कि जिसमें जो दोनों कंट्रीज़ के जो इश्यूज पे डिस्कस करने के लिए एक प्लेटफॉर्म का नाम दिया जाता है, तो उसको कहा जाता है। हेल्ड हुआ था, फ्यूचर हेल्ड होगा, कहाँ पे होगा? ये बर्लिन में होगा। क्वेश्चन नंबर एट देखें, dash defeated Pakistan to win their sixth Asia Cup cricket title. अभी रिसेंटली मैचेस हुए थे, इसमें एशिया कप किसने जीता था? तो वो श्रीलंका थी। क्वेश्चन नंबर नाइन देखें, the final of the Asia Cup 2022 was played on September 11 at dash. अब ये जो कप एशिया का कप खेला गया था 22, ये कहाँ पे खेला गया था? तो ये दुबई में था। The 10 year old Musa Tanveer become the first Pakistani to have been awarded YouTube dash play button. ये पाकिस्तान का पहला 10 साल बच्चा था जिससे यूट्यूब ने अवार्ड दिया था। वो कौन सा बटन था? देखिए सिल्वर बटन, गोल्डन बटन, ये तो नॉर्मल प्लाटिनियम ये मिलते रहते हैं, तो उसको मिला था डायमंड का बटन। तो ये पहला यूट्यूबर पाकिस्तानी है। उसके बाद 11, Balochistan was made as a province in dash. अब बलोचिस्तान को कब सूबा बनाया गया था? ये 1970 में बलोचिस्तान को एक प्रोविंस बनाया गया था। दी क्वेश्चन नंबर 12 देखें, the founder of Dawn newspaper was dash. तो ये देखें बहुत से नाम आते हैं, बहुत से बच्चों का ये क्वेश्चन जहन में भी नहीं आएगा कि इसका नाम, इसका फाउंडर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना थे डॉन न्यूज़पेपर के। क्वेश्चन नंबर 13, the natural gas was discover at Sui Balochistan in dash. के बलोचिस्तान में सुई गैस कब डिस्कवर की गई थी? ये उन्नीस सौ बावन में हुई थी। कराची में यूएस कंसुलेट है, इसका बेसिकली वो पूछ रहा है कि अभी रिसेंटली जनरल कौन है, तो ये तीन चार नाम लिखे हुए हैं। नेक्लो थेरॉइड बेसिकली इसका भी रिसेंटली जनरल है। क्वेश्चन नंबर 15 देखें, the dash constitutional court suspended prime minister Prayut Chan o cha from office. अभी रिसेंटली ये किसी एक मुल्क के प्राइम मिनिस्टर को कोर्ट ने उतारा था आइन के तहत, तो वो किस मुल्क का था? थाईलैंड के मिनिस्टर को उतारा गया है। अच्छा, क्वेश्चन नंबर 16 देखें, the world indoor athletics championship that were scheduled from dash next year was postponed until March 2025। अभी जो एथलेटिक्स का चैंपियनशिप होनी थी, मतलब 2025 तक ये बेसिकली पोस्टपोन्ड हो गई थी। तो ये कौन से मुल्क की थी इंडोर गेम्स? ये चाइना की थी। Former US president was awarded a Emmy of narrating his Netflix documentary series Our Great National Parks. तो ये आवर ग्रेट नेशनल पार्क्स के नाम की एक नेटफ्लिक्स पे डॉक्यूमेंट्री सीरीज चलाई गई थी। तो ये बेसिकली किस सदर के नाम की चली थी? तो ये चार दिए हुए हैं, ये बराक ओबामा था जिसके नाम पे ये बनाई गई थी। क्वेश्चन नंबर 18 देखें, Yen is the currency of dash. Yen किसकी करेंसी है? ये जापान की करेंसी है। The largest planet in our solar system is Jupiter. Jupiter सबसे बड़ा प्लेनेट है। तो ये बेसिकली 19 क्वेश्चंस थे, इनको देख के आप आसानी से अपनी तैयारी कर सकते हैं। तो ये पेपर के अंदर इंशाल्लाह आपको फेस करने, करने पड़ेंगे और मिलेंगे पेपर के अंदर मोस्टली। तो नेक्स्ट वीडियो तक खुदा हाफिज़।